अबी साजा की जा रही है ऐसे में किसानों का भी कर्तव्य बन गया है कि वे देश को खाद्यान के मामले में आत्म निर्भर बनाने के साथ ही देश की अर्थ विवस्था को भी मजबूत बनाने में सक्रिय भूमी का निभाएं श्रीतोमर ने किसानों से अपील करते वे कहा कि किसान भाई खेती को एक लाबकारी कार्य बनाने के लिए खेत के प्रकार को ध्यान में रखते वे विभिन्द प्रकार की फसलें उगाएं किसानों से संबाद करते वे श्री तोमर ने कहा कि देश के अधिकांच हिस्सों में मौनसून के शुरुवात के साथ ही कई हिस्सों में फसनों की बुआई पूरी हो चुकी है और कई खेत्रों में बुआई की प्रक्रिया जारी है उन्होंने कहा कि बहतर फसल प्रबंधन कार्य प्रणाली को अपना कर क्रिशी उत्पादन को कई गुना बढ़ाया जा सकता है बहतर फसल उत्पादन के लिए पहले से योजना बनाना, सही निर्णय लेना और उन्हें खेत में लागू करना आवश्यक है श्री तोमर ने बीचयन, बीजुपचार, बहतर सिचाई प्रणाली, कीट नाशकों का सही उप्योग आदी के बारे में किसानों को जागरू करने वा आधुनिक प्रणाली का उप्योग करने पर बल देते वे कहा कि इससे देज नकेवल खात्यान बलकि आर्थिक मामले में भी आत्म नर्वर होगा खेत्रिय समिती एक में शामिल, हिमाचर प्रदेश, उत्तराखंड, जमुकश्मीर और लद्दाख, उत्तर भारत के पहाडी इलाके हैं लेकिन पहाडी होते वे भी इनकी जलपायों संब्रिद्ध है जो औरशधिय पौधों, सदंदिय खेती और केसर के अलावा महंगे और उन्नत फलों की खेती के अनुकूल है बैठक को संबोधित करते वे क्रिशे एवं किसान कल्यान मंत्री श्री नरेंद्र सिंग तोमर ने कहा कि आत्म निर्भर भारत के लिए जैविक और प्राक्रितिक क्रिशी पधती के साथ साथ एकिकरत क्रिशी को बढ़ाबा दिया जाना चाहिए उन्होंने पसल बीमा योजना के फायदों का जिकर करते हुए किसानों से किसान उत्पादक संगठन यानी एफपियों के गठन का भी आगरह किया साथ ही गाउं-गाउं में सभी किसानों के लिए क्रिशी से संबंधित, बुन्यादी ढाचे और खादे प्रसंस्क्रन इकायों की स्थापना पर जोर दिया केंद्रे क्रिशी और किसान कल्यान राज्य मंत्री श्रीकैलाज चौधरी के मुताविक देश को आत्म नर्भर बनाने में किसानों की संब्रती कारगर साबित होगी उन्होंने कहा कि क्रिशी विकास के लिए जलवायों परिवर्तन की समस्याओं से निजात पाना और राजे सरकारों का सयोग हासिल करना जरूरी है राज्य मंत्री ने युवाओं के लिए क्रिशी में रोजगार के अबसर पैदा करने की बात की और कहा कि किसानों को उचित मुल्य, बेहतरीन बीज और बाजार तक उनकी पहुंच को मजबूत बनाने की जरूरत है भारती क्रिशी अनुसंधान परिशद के महाने देशक डॉक्टर त्रिलोशन महापात्रा ने अलग-अलग शेत्रों में खेती से संबंधित समस्याओं और उसके समाधान के लिए हो रहे अनुसंधानों का जिक्र किया उन्होंने बताया कि जलवायू परिवर्तन के साथ साथ जंगली जानवरों और चारे की समस्या भी एक चुनौती है भारती क्रिशी अनुसंधान परिशद में ही बागवानी के उपमहाने देशक डॉक्टर एके सिंग ने क्षेत्रवार क्रिशी समस्याओं को विस्तार से बताया यहां पर इन जिन छेत्रों के लिए बैठक बुलाई गई है उन में जो मुख्य फसले हैं ज्यादा तर तो बागवानी फसले हैं क्योंकि पहाडी छेत्र है दुरगा मिलाके हैं पानी की कमी तो नहीं है बारसा तो अच्छी खासी होती है मगर वहां पर पानी खेती के लिए उसकी उपलब्दता कमी होती है क्योंकि पानी बाह जाता है भूमी का छरण होता है इसकी वज़े से किसानों को चुनवती का सामना करना पड़ता है क्योंकि ऐसी इन छेत्रों में आना जाना इतना असान नहीं मैदाने हिस्सों के तुलना में इसलिए क्रिसी इन्पूट्स को ही वहां पर पहुंचाना थोड़ा सा चलेंज चुर्वती भरापूर्ण होता है लेकि फिर भी हम लोग संस्थागत तरीके सामारा संस्थान वहां पर है जो कि उन छेत्रों की होलिस्टिक डवलप्मेंट के लिए हर तरीके चाहे क्रिसी एग्रिकल्चर विज्ञान की तक्नीकियों के विकास से समन्दित हो नई प्रजातियों का विकास डवलप्मेंट हो उसके लिए हमार पास एक सेंट्रल टेंपरीट क्राफ रिसर्च इंटिटूट है जो कि स्री नगर में उस्थित है और वहां पे जैसे वहां की फसले हैं अपल है पीयर पीच प्लम वालनट चेरी स्ट्राबरी इन सब फसलों पे काम होता है इसके अलावा हम लोग वहां से जो टक्नीकियां विक्सित होती हैं वो हम लोग किसानों को अपने माध्यम से भी और दूसरे राजियों में जो कृषिविच्विच्विद्याल हैं उनके भी माध्यम से और जो राजकी अस्तर की संस्थाएं हैं राजकी सरकार की उनके माध्यम से हम लोग किसानों तक पड़ती चली जा रही है और उमीद करते हैं कि अगले दो या तीन वर्सों में हम लोग जितनी वी फसले जितनी भी हाटी कल्चर या बागवानी से समंधित उत्पादों को हम लोग बाहर से इंपोर्ट करते हैं उसका कंप्लीट इंपोर्ट सब्सिटुशन हो जाएगा आज इस्तिती यह है कि हम लोग एक्सपोर्ट बहुत जादा कर रहे हैं बागवानी की फसलों का लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि हमाला का छेत इतना बड़ा छेतर है इन तीन राज्यम से ले करके रोनाचल परदेश तक का इसकी इतनी अपार सिमाएं हैं उसको लिए हम लोग कट प्रिवद्ध है कि कैसे इस रिसोर्स को प्रियोग किया जाए बग्यान की का निवेश किया जाए किसानों के साथ हाथ में लाया जाए एक पार्टनर्शिप मोड में हम जो है किसानों के साथ जितने विए अंसधारक हैं उनके साथ इसका प्रमोशन करें और इसका वेल मुल को मिले इस मौफे पर खृषिए वन किसान राज्य मंत्री श्रीपर्शुक्तम रूपाला के अलावा क्रिशुप Dalas संधान परिशद की अलग अलग विभागों के पदाधिकारियों ने शिर्कत की साधी भारते क्रिशानु संधान परिशद की बहुत सी पुस्तकूं और प्रकाशनूं का विमोचन भी किया गया तो दिखा आपने ताज़ा स्तिती क्या बनी होई है और इस स्तिते पटने के लिए क्या कुछ महत्पूर्ण स्तर पर कारिये किये जा रहे हैं फिलाल इस खास पेशकरश में वक्त उचला एक चोटे से ब्रेक का आपका ही मत जाईए बने रहे दूरदर्शन किसान पर बेडियों को तोड़ती, रोडियों को छोड़ती, सशक्ती करण को ओड़ती महलाई, समाज में भरते प्राण, यूवा अर्मान, ग्रामीन धरती के कोने कोने में आई एक नई पहचान, पिछडी व्यवस्था को चीर कर देती नई उड़ान, पुर्वोतर में सरकारी प्रयास के विकास की नवधारा, देखिए पहली के रण, पुर्वोतर की कहानिया, सोमवार से शुक्रवार, दो बहर 12 बच कर 30 मिनट पर उपच के भावताओ, आवक का हाल चाल, आयात निर्याद पर पहनी नजर, जानकारों की सटीक सलाह, सिर्फ मंडी खबर में, सोमवार से शनीवार, सुबह 8 बच कर 5 मिनट पर ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार, फिर स्वागत हमारी खास पेशकर्ष कोरोना से कैसे लणे किसान में लगातार, आपको हम जानकारी दे रहे हैं, किस सतर पर हमारे देश में ना सिर्फ कोरोना की रोगठाम के लिए, बलकि जो संकर्ट बना हुआ है, इसके निदान के लिए, इसके प्रबंधन के लिए क्या कुछ कारिय किये जा रहे हैं, फिलाल जो सिती बनी हुई है, उसको देखते हुए, जो चिकसक हैं, वो हमारे किसानों को क्या सला दे रहे हैं, आईए देखते हैं। जा सकता है, और दूसरा रस्ता है कि जब हम किसी बेजान चीजों को छूते हैं, जैसे कि डूर का हैंडल है, नॉब है, तोई भी चीजों को हम छूते हैं, जिसमें पहले सी कॉरोना वाइरस जो हैं आपर बैठा हुआ है, उसको हम फिर छूके अपने इस एरिया को छू ले का पालन करना है, तो सब्सक्राइब का बतला है, कि एक इनसां से दूसरे इनसान के बीच में कम से कम एक मेटर का फास्ना होना चाहिए, तो कि ऐसा करने से अगर कोई आप्मी चीकता खासता भी है, तो भी जो वाइरस है, वो इस ते डिस्टेंस तक ट्रेवल नहीं कर सकता ह तो आपको जब भी चीकता है, तो हमेशा एक रुमाल, एक टूशू पेपर या जो आपको पीछे का भाग है, उसको यूज कर साथे कि उच्छ यूज करो दो हम जापको आपको एान्प मिज़ जो कि गुमाल, एक रेपको हमेशा भी चाच्छे झाल झाल भारतिय क्रिशियन संधान परिशत के वैग्यानिक COVID-19 की दवा विक्सित करने की और अग्रिसर वर्तमान में व्याप्त कोरोना महमारी विश्व समुदाय के लिए इस सदी के सबसे भयानक संकट के रूप में उभर कर सामने आई है कोरोना के नियंतरन हे तू फिलहाल ना तो कोई दवा और ना ही कोई टी का उपलब्द है परमपरागत रूप से एंटिवाइरल दवाओं को विक्सित करते समय वाइरस के किसी एक प्रोटीन को टार्गेट किया जाता है लेकिन वाइरस की अपने आप में तेजी से और लगातार परिवर्थन करने के अपनी शमता इस तरह की दवाओं को बे असर कर देती है वैज्यानिकों के लिए ये एक बड़ी चुनौती है विकल्प के तौर पर पिछले एक देड़ दशक से वैज्यानिक मानो कोशिकाओं में विद्यमान लगबग 25,000 प्रोटीन में से उन प्रोटीन का पता लगाने में जुटे हैं जो वाइरस के लिए तो अतियंतावश्यक है लेकिन जिसमें कोशिका को अपना जीवन चलाने के अन्य विकल्प विद्यमान रहते हैं ऐसे प्रोटीन को टार्गेट कर एंटी वाइरल दवा बनाना जिसे सामान्यता होस्ट डारेक्टिड एंटी वाइरल थेरेपी कहते हैं इसमें दवा प्रतिरोधी वाइरस उत्पन्न करने की शमता ना के बराबर होती है भारतिय कृष्य अनुसंधान परिशत के अधिन कारेरत राश्ट्रे अश्वा अनुसंधान केंद्र हिसार के वैग्यानिक इस तरह की दवा को विक्सित करने में लंबे समय से प्रयासरत है इस दिशा में पिछले सप्ताह केंद्र के वैग्यानिकों ने होस्ट डारेक्टिड अन्टि वाइरल थेरेपी विशय पर एक लेक मशूर अमेरिकन पत्री का क्लिनिकल माइक्रोबायलोजी रिव्यूज में प्रकाशित किया है इस लेक में वैग्यानिकों ने परमपरागत एवं गैर परमपरागत एंटि वाइरल दवा बनाने के तरीकों एवं वाइरस की दवा प्रति दोधी शमता पर प्रकाश डाला है कोरोना महामारे के शुरू होते ही केंद्र वैज्ञानिकों ने कुछ ऐसी परमपरागत दवाओं पर तेजी से परिक्षन शुरू किया जिनका उप्योग मनिश्य में पहले कभी न कभी अन्य बिमारियों में हो चुका है और जो पूर्ण तया सुरक्षित मानी जाती है ऐसी दवाएं सामाने तहा सीधे वाइरस पर टार्गेट करने के बजाए होस्ट की प्रतिरोधक शमता को बढ़ाती है इस दिशा में एक कमपाउन वी टीसी एंटीसी वन ने मुर्गी के भ्रोणों को कोरोना वाइरस के खिलाफ न किवल पूर्ण तया सुरक्षा प्रदान की अपितु भ्रोणों के विकास को भी सामाने बनाय रखा ततपश्चात इस दवा का अन्य विशाडूं जैसे एंटीवी या आरेने वाइरस एवं बफैलो पॉक्स यानि डिएने वाइरस में भी सफल परिक्षण किया गया उप्रोक्त सभी परिणाम इस ओर इंगित करते हैं कि वी टीसी एंटीसी वन कोविड-19 के खिलाफ कारगर साबित हो सकता है इस दिशा में अभी और परिक्षण जारी है तो देखिए आपने चिकिस्सक की सलहा ये बेहर ज़रूरी ना सिर्फ जो चिकिस्सक हमें सलहा दे रहे हैं बलकी सरकार द्वारा भी जो दिशा नियोदेश जारी किये गए हैं उनका पालन हमें करना होगा लोगडाउन फिलहाल देश में नहीं है अनलॉक की जो सिती है वहाँ पर भी कुछ रियायते जो है या सावधारी जो है वो हमें लगातार बरत्नी होगी जागरुक रहना होगा और हर इक दूसरे व्यक्ति को जागरुक भी करना होगा फिलहाल के लिए हमारे इस खास पेशक्रश में बस इतना ही कल फिर हाजर होंगे तासा जानकारी के साथ तब तक के लिए दीज़े जासत नमस्कार